आज हम पढ़ेंगे एनिमल हस्बेंडरी के क्वाईजेस जो की एक्जाम में हमारे लिए हल्प उपल रहेंगे जिस भी एक्जाम में एक्रिकल्चे से रिलेटेट पूछते हैं उनमें एनिमल हस्बेंडरी के क्वाईजेस पूछते हैं इसका पहले एक वीडियो मैं बना चु जळी होना चाहिए कि अगर हम पसु साला पूरभ दक्षिण में बनाएंगे तो उससे पसु को आंधी धूप लू इन से बचाए नहीं जा शकता तो उत्तम दिसा कुण सी होती है गोशाला कि गाई की से केते हैं जैसे कोई घाई को जनमी देती हैं तो घाए के थनोंसे पिलाये जाता है लेकिन उसके अलावा भी कुछ बहारी तोर पे बहारी तोर से जो बच्छिता यदे उनको आहार दिया जीदा तो सहार को ही काफी स्टाटर केते हैं, तो काफी स्टाटर के राशन में क्या होना चाहिए? तो काफी स्टाटर के राशन में 20-23% DCP और 70-25% TDN यानिगी 20-23% पाचक कुरूट पोटिन तता 70-25% कुल पाचक ततु होना चाहिए, आपको देहान रखना है, आपने देट इन यंग बूल, deficiency of vitamin A में lead to, यानि वयसको सांडों में vitamin A की कमी से क्या हो सकता है, तो आपको पता है, vitamin A की कमी से मनिश्यू में भी रतोंदी रोग होता है, तो दोनों का सेम vitamin A से रतोंदी रोग होता है After that, pH of excellent silages, यानि अति उत्कस्ट silage में pH होता है, अब आपको बता दू, silage किसे केते हैं, जैसे कि एक्जाम्पल के तोर पर मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि फूट को हमें बहुत दिनों तक रखना है, तो उसकी processing किया जाती है, उसको डिब्बे में बंद किया जाता है, जैसे हो रखा जाता है, सुरक्षित रहता है, और कुछ दिनों बाद उप्योग कर लिया जाता है, उसे प्रकार silage को, ये silage कुछ नहीं होता है, एक घास होता है, इस घास को हम गड़े में दबा कर रखते हैं, जिसको कुछ दिनों बाद प्रयोग में लाते हैं पसों को ख जान रखना है, अत्य उत्कस्ट चाली में pH होता है, 3.5 से 4.2, मुझे लगता है, आप याद रखेंगे, सेकंड, what percent of dry matter present in wet bhusa, अब bhusa तो आपको पता है, ये जो बगदा सुकला कहते हैं, उसको, तो गयों के भhusa में सुसक पदार्त कितना प्रतिस्ट होता है, तो उसके, उसमें होता है सुसक पदार्त 90 प्रतिस्ट, येनिकि dry matter 90 प्रतिस्ट होता है, गयों के भhusa में, इसलिए आपको और कुछ फसलों के भूसे में सुस्क पदारती याद रखने चाहिए तो आप भूल पर सर्च कर सकते हैं अपर देट इन काउस फस्ट रिंग और बोर्ण अपेर्स एड़ दी एज ओफ यानि गाई के सिंगों में प्रतम छल्ला कब बनता है तो प्रतम छल्ला बनता है तीन साल में यानि कि तीन साल में प्रतम छल्ला बन जाता है अब छल्ला आपको समयमी नहीं आ रहोगा जिसी कि जब बचड़ा जन्म लेता है उसको तीन साल बाद सिंग में एक छल्ला आ जाता है तो चल्ले से क्या उसकी जायू ग्याद की जाती है तो यहाँ पर गाय के सिंगों में प्रतम चल्ला कब बनता है तो बनता है तीन साल की उमर में प्रतम चल्ला बन जाता है बेस्ट मेथेड ओफ एज डिटर्माइनेशन इन केटली यानि गायों की उम्र ग्याद करने की सरोत्तम विदी क्या है यहीं कि जिसे मनुष्य की उम्र तो हमें ग्याद रहती है लेकिन गायों की उम्र ग्याद करने के लिए हमें वह थोड़ी बताई कि तो उसकी उम्र हमें दियान रखने के लिए कुछ वीदिया प्रियोक किये जाती है उसमें जैसे कि सिंगों को देखकर खुरों को देखकर दंति वीदी सामानी वीदी तो वीदिया तो सभी गाय की उम्र गयात करने के लेकिन इसमें सबसे अच्छी वीदी कौन सी है तो सबसे उच्छी विदी है दंती विदी अब आप पुछेंगे दंती विदी सबसे अच्छी क्यों है तो इसलिए यूगि सिंग से गयात करेंगे तो बहुत सारे पुछों के विदी करेंगे दातों को देखकर हम पुछों की ह्यात कर सकते हैं आपने भी कहीं पर देखा हुआगगे दात को देखकर इसकी यह ग्यात की जाती और सामान्य विद्धी में परफेक्ट यह हमें ग्यात नहीं हो पाती है तो सबसे परफेक्ट विद्धी वह दंत विद्धी आपको ध्यान रखना है देन्टल फॉर्मूला अप्टर देट by scorecard method maximum number is given on यानी scorecard विद्धी में सबसे ज़्यादा अंक किसे दिये जाते हैं तो किसको दिये जाते हैं उध्याय दिये जाते हैं आयन के विकास पर यानिके अडर देवलप्मेंट अब आपको सभीना हो रहा है scorecard किसे केते हैं scorecard जैसे कि पस्वों के हर यदि कोईसा भी अंक हो जैसे कि मूँ, पूच, थन, पेर इनक सबको अंक दिये जाते हैं और टोटल अंक होकर 100 अंक होते हैं तो उनमें से सबसे ज़्यादा अंक किसे दिये जाते हैं जैसे कि पूच को दिये जाते हैं मूँ को दिये जाते हैं या आयन को दिये जाते हैं तो किसे दिये जाते है सबसे जयादा आगके, इनक जैसे कि किसी को पाई दिये गए, किसी को साथ दिये गए, तो सबसे जयादा किसी धी जाते हूँ, वो दिया ते, आयन विकास पर, क्योंकिए आयन ौक्य। है दूद उत्पदन के लिए तो आयन विकास पर सबसे आदा स्कोर कार्ड में अंक दिये जाते हैं अप्र देट मैक्जिमम एक प्रडूसिंग ब्रीड ओप पोल्ट्री इज सबसे अधिक अंडा उत्पदन करने वाली मूर्गी की नस्ल कोन सी है तो आपको पता ही है तो अपसलूटली पता होगा क्योंकि आप एक्जाम के त्यारी कर देए तो एगरी कल्चार को तो बढ़ी रहे होंगे त कड़कनाथ जो मुर्गी है मध्यप्रदेश की मुर्गी अब आपको बता दू कड़कनाथ की कुछ विजसता है जो कि एक्जाम में अधिकतर पूछते कड़कनाथ का मास भी काला होता है वह इसका खुन भी काला होता है तो अगर हमसे पूछ ले कि मास खुन रंग तीनों क कि यह मुर्गी की नस्त लेकिन मुझे सिसके बारह मं बता और शील लड़ा को मूर्गी तो आपको बता दिया मैं नहीं सबसे सबसे देख अंडा उत्पदन करने वाली मुर्गी की नस्त हो यह वाइट लेगोन और कड़कनात के बारे में आपको बता दिया असील के बारे में बता दिया और आर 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 के बारे मुझे डिटेल में पता नहीं चलो नेक्स्ट वी अब्जेक्टिव देखते एक प्रोडु मास उत्पदन करने वाली मुर्गी क्या कर लाती उसे ब्रोइलर बोलते जैसी कि अगर दो मुर्गिया खड़ी है अब कोई अंडा उत्पदन करती है तो हम उसे बोलेंगे ए ब्रोइलर ए लेयर है और अगर कोई मास उत्पदन करती हानी मास के लिए पाले जाई कोई मुर् चलिए नेक्स अब्जेक्टिव देखते हैं बचलिए के लिए कितने जगा की जरूत पड़ेगी बीडि जरूत पड़ेगी डाएऽ के लिए कि रसष्बूत की जरूत पड़ेगी डाय credibility सबसे अदिका पाह जाता हमा काफी स्टाटर हुआ पर उपर वीडियो में उपर को अब्जिक्टिव में देख चाहिए कि सबसे जन्म के पहले सबसे पहले जो आय खिला जाता है उसे स्टाटर कहते है निक जो भारी तोर से आय खिला जाता है तो इस्टाटर में सबसे ज़्यादा क्या होता है वहता है प् आसा करता हूं आप ध्यान रखेंगे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अबजेक्टिव कि मुर्गियों में पाई जाने वाली सबसे खतरनाग बिमारी तो है रानीखेत पता है आपको साय दे मुझे अपसलुटली यहां लगता है अब रानीखेत बिमारी अब यहां पर हमारा अंसर हो गया मुर्गियों में पाई जाने लिए सबसे खतरनाग बिमारी तो है रानीखेत लेकिन आपको एक बात और बता दू कि एक कुछ और बिमारीों के बारे में आपको बता रहूं आपको यह भी ध्यान रखना है अंसर हमारा यह है कि मुर्गियों पाई जाने लिए खलर वीपोलिन गायों तो आपको पता है जिानूको बैक्टिरीय से बिमारी फिलीए फिहलती है तो गायों में विचाणु से फेलने वाल सब्सक्राइब और अब आपको ये तो देख लिए हमने गावों में इस्टानों से फिलने वाली बिमारी खुर पका मुँपका है लेकिन आपको कुछ और बिमारियों के बारे में बता देता हूं में यह आपर अब दुख दुझवर आपको बता दू अगर हमसे पुछ ले objective में कि निम्न में से किसकी कमी से गाई में दुख दुझवर होता है यानि कि milk favor तो हमें बताना है कि LCM की कमी से दुख दुझवर गाई में होता है यानि कि milk favor लिए एंत्र्स, इंत्र्स एक बेक्तिरिया ceux हने वाली बीमारी इसका नीचे के अब्जेक्टिव महं पड़ेंगे तो चलिए देखते हैं एंट्रेक्स इस कोस्ड बाई यानि इंट्रेक्स बीमारी होती है जिस है आपको भला था मिरा हम नेक्स्ट ऑबजीक्ट्व में देखेंक तो होती है दो धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए अगर आपको पसंद आया वो करता है और सब्सक्राइब में मेरे चैनल को बेल आइकन को